बेस्टे ट्रेडर्स, कॉंप्लिट सलुशन फर सबमेरिसिबल पंपस और अलेक्रिकल अक्सेसोरीज नियर ओल्ड ओट्य ओफीस महभूब नगर। सरकार एक end-to-end IT डाशबॉड यूज़ कर मरीजों की टेस्टिंग से डिस्चार्ज तक ट्राकिंग कर रही है। उन्हों दे गांधी अस्पताल भी विजिट किया जो COVID-19 के लिए स्टेट नोडल सेंटर है। और यहां टीम ने पाया कि इलाज और डिस्चार्ज के सभी प्रो कि दिन करने वाली लाबरेटरी भी है। इलाज होने के बाद अस्पताल की गाड़ी पेशन्ट को घर तक छोड़ती है और मोबाइल संदेश द्वारा भी 14 दिन होम कौरिंटाइन की सूचना देती है। अस्पताल में भरती मरीजों को फ्री वाइफा इत्यादी की भी कि अस्पताल में डॉनिंग और डॉफिंग एरियास को दूर दूर होना चाहिए। कर्मचारियों और मरीजों के लिए अलग-अलग कॉरिडॉर होने चाहिए। कुछ वाडों में अटाइक सौचाले नहीं थे। टीम ने सलहा दी कि इन वाडों में मरीजों को भरती ना करे जिससे कि सब लोग कॉमन कॉरिडॉर में एकत्र ना हो। टीम ने हुमायू नगर का कंटेन्मेंट जोन भी विजिट किया जिसको बैरिकेड किया गया है। हाउस तु हाउस सर्विलेंस वहाँ चल रही है। आवश्यक समान और सेवाए निगम द्वारा डॉर स्टेप पर उपलत कराई जा रही हैं जिसके लिए निगम स्टाफ और कंटेन्मेंट जोन के निवासियों का एक वाट्साप ग्रूप भी बनाया गया है। कुछ हिस्सों में पुलिस द्वारा ड्रोन की मदद से निगरानी भी की जा रही है। टीम ने कॉरिंटाइन सेंटर भी विजि होस्पिटल्स और सब डिस्ट्रिक होस्पिटल्स में दवाईयों के स्टॉक की रियल टाइम मॉनिटरिंग की जा रही है। टीम ने एक शर्टो होम का भी मुआइना किया। यहां सरकार द्वारा भोजन और अन्य देनिक उप्योग की वस्तुए प्रदान की जा रही है। म ओल्डेज होम्स, नाइट शेल्टर्स, और्फनेजर्स, फ्रांस जेंडर्स को भी भोजन की सुविधा उपलप्त करा रही है। टीम ने अधिकांश स्थानों पर लॉकडाउन का अनुपालन सफल पाया और इसमें कम्यूनिटी लीडर्स का भी योगदान रहा है। टीम न संबंदित अधिकारियों को ध्यान रखने के लिए सुझाब दिया और श्रमेकों का नियमत मेडिकल चेकप कराने के लिए कहा। अज भी दस्तियाब हैं।